नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ The Nagari News. जैसा कि आप सभी को पता है कि Lohri का त्योहार काफी धूमधाम से मनाया जाता है। Lohri पंजाब, हरियाणा, दिल्ली जैसे राज्यों के बड़े त्योहारों में से एक है। सिख और पंजाबी समुदाय के लोग इस पर्व को धूमधाम से मनाते हैं। हर साल मकर संक्रांति के एक दिन पहले Lohri का त्योहार मनाया जाता है और ऐसे इसे मनाने के लिए आग के इर्द गिर्द परिक्रमा करते हैं। इस बीच आग में गुड़, मूंगफली, रेवड़ी, गजक, पॉपकॉर्न आदि अर्पित किए जाते हैं। इसके बाद परिवार के लोग, करीबी दोस्त, रिश्तेदार मिलजुल कर ढोल नगाड़े पर भांगड़ा और गिद्दा करते हैं और एक दूसरे को Lohri की बधाइयां देते हैं। आइए आपको बताते हैं कि इस त्योहार को क्यों मनाया जाता है और इसके पीछे Lohri को क्यों Lohri कहा जाता है और कौन थे दुल्ला-भट्टी जिनकी कहानी से बगैर त्योहार की रस्में पूरी नहीं होती। जैसे कि आप सभी को बता दें कि Lohri फसल और मौसम से जुड़ा पर्व है। इस मौसम में पंजाब किसानों के खेत लहराने लगते हैं। ऐसे में नई फसल की खुशी और अगली बुवाई की तैयारी से पहले इस त्योहार को धूमधाम से मनाया जाता है। Lohri शब्द में ला का मतलब लकड़ी, ओ का मतलब गोया यानी कि जलते हुए सूखे उबले, डी का मतलब रेवड़ी होता है, इसीलिए इस पर्व को Lohri कहा जाता है। Lohri के बाद मौसम में परिवर्तन होने लगता है, शुरू हो जाती है हल्की ठंड का असर धीरे-धीरे कम होने लगता है। ऐसा माना जाता है कि दुल्ला-भट्टी की कहानी भी Lohri के दिन सुनाई जाती है। चलिए जानते हैं कि कौन थे दुल्ला-भट्टी। चलिए बताते हैं कि अकबर के शासनकाल में पंजाब में दुल्ला-भट्टी नाम का एक शख्स रहा करता था। उस समय लोग काफी मुनाफे के लिए लड़कियों को बेचकर सौदा करते थे। एक बार लड़कियों को अमीर सौदागरों के बीच बेचा जा रहा था और इसी बीच दुल्ला-भट्टी ने उन्हें सामान के बदले लड़कियां बेचते हुए देख लिया। इसके बाद उन्होंने बड़ी ही चतुराई न सिर्फ उन लड़कियों को व्यापारियों के चुंगल से आजाद कराया बल्कि उनके जीवन की बर्बादी से बचाने के लिए उनका विवाह करवाया। इसके बाद दुल्ला-भट्टी को नायक के तौर पर देखा जाता है। ऐसे मौके पर दुल्ला-भट्टी की कहानी इसलिए सुनाई जाती है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इससे प्रेरणा लेकर घर की महिलाओं की हिफाजत करना सीखें, उनका सम्मान करें और जरूरतमंदों की मदद करें। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल The Nagari News के साथ। धन्यवाद।